नमस्कार एक और नया वीडियो में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है और मैं हूँ आपका दोस्त इंजिनेर प्रभात कुमार सिंग दोस्तो आज किस वीडियो में में आप लोगों को एक बन रहे है घर का जो काम है इसके बारे में बताना चाहता हूँ और कॉलम और बीम के बारे में पूरा जनकारी देते हुए इस घर का जो वाक्त्रू है इससे आप लोगों को दिखाना चाहता हूँ किस तरीका से टोटल काम किया गया है इससे आप देखेगा तो अगर आप अपने लिए घर बनाने का प्लानिंग कर रहे हो या फिर घर बना रहे हो तो आपको कुछ आइडिया दिरूर लग जाएगा चलिए पार्ट वाइस दिख लेते हैं कि आकर इस घर को किस तरीका से बनाया जा रहा है सबसे पहले बात कर लेंगे इस बनते हुए घर का जो साइज है उसका तो इस घर को 30 feet by 40 feet मतलब 1200 square feet में बनाया जा रहा है और इस तरीका से इससे डिजाइन किया गया है कि इस 1200 square feet में और चलिए में आपको दिखाता हूँ बात किया जा है इस घर का front view का तो देख सकते हो 40 feet का इसका front view है और 30 feet का साइड भी हुए साइड के तरफ छोटा सा एक जी डोर भी दिया गया है और यहां पर यह देख सकते हुए यह कॉर्णर है यह पूरब और दक्षिन है उसका कॉर्णर है यहां पर इस घर के लिए कीचेन बनाया जा रहा है यह अगने कॉन है और वास्तु के अनुसार भी जो पूरब और दक्षिन का जो कॉन होता है वह कीचेन के लिए कापी अच्छा माना जाता है सुब माना जाता है तो चलते हैं इस घर के अंदर देखते हैं कि कि सरीकत से काम किया जा लगना उससे पहले में आप लोग को इस घर का जो कॉलम और बीम है इसके बार में भी बताना किया जाएं तो देख सकते हो कि ग्राउंड के लेबर सलयबग डाई से तीन फीट का उसस का यहाँ पर रुरब्षाई प्राप्त किया गया है घर का फरस के लिए और एक ही वीम से आपके काम किया जा रहा है यह देख सकते हो यह इस घर के लिए प्लीन भीम लगाया गया है इसका साइज और रेंफर्समेंट में वहां पर जाकर बताता हूँ कॉलम के बारे में भी मैं आप लोगों बताता हूँ विंडव आप देख सकते हो कि सिंपल बॉक्स नुमर डिजन के सब्सक्राइब काम किया जा रहा है तो चली जहां पर इस घर का मुख्य द्वार है वहां पर चलते हैं और देखते हैं कि किस तरीका से इस घर का जो कॉलम औ के लिए जाए बंदिें का तो इसका साईस के बात कि आजया उपरवाला इसरिया का तो नौ मेंग का बहुत हरे लोग रहते हैं जो घर तो 10 mm का भी सरिया लगा देते हैं कभी आपको घर का बीम या फिर कॉलम में 12 mm से कम डाया वाला सरिया का इस्तिमाल नहीं करना है कम से कम 12 mm का इस्तिमाल करना है तो देखा आपने किस तरीका से बीम में लगाया गया चार सरिया और इसके साथ साथ यह जो कॉलम है कॉलम का भी एक अच्छा फिनिसिंग के साथ यहां पर कॉलम का कास्टिंग किया गया है चाहिए यह कॉलम का बात हो फिर अंदर का भी कॉलम आप देख रहे हो यह सारा अच्छा फिनिसिंग के साथ कॉलम का कास्टिंग किया गया है इसका अगर कॉलम का जो साइज है इसके बारे में बात 12 mm का चार सर्य के साथ यहां पर जो परतिक कॉलम है उसका काम किया जा रहा है और यह अच्छा भी अगर आप 12 mm का चार सर्य का पर्यूब करते हो 10-10 mm का कॉलम लगाते हो तो मैकसमाम आप अपने घर को एक से दो तला तक ले जा सकते हो चलते हैं इस घर के अंदर और देखते हैं कि अंदर में आखर किस तरीका से काम किया जा रहा यह 40 फिट का इस घर का फरंट भी हुआ है और यहां से इस घर के लिए में इंट्रेंस है च इतना बड़ा यह हॉल के साथ हाथ डाइनिंग एरिया करूप में इससे इस्तेमाल किया जाएगा देख सकतो इसका लेफ्ट साइड के बात किया जाए उधर है दक्षिन इधर है पूरब यही कोन अगने कोन में यहाँ पर कीचेन बनाने का काम है वो चल रहा है यहाँ आपको मिल जाते है इस घर के लिए पहला बेडरूम और यह इस घर के लिए कॉमन ट्वालेट बात्व में चले इतना दूर पर दिखाता हूं फिर उधर का जो कंस्ट्रक्शन है उससे में आपको दिखाऊंगा तो देखिए यह है कीचेन इस तरीका से तीन बैसाथ का डूर आ जा यहां पर lahा सकते हो इसके साथ साथ इधर आपको मेंट यादर के लिए भूसी बनाया जागा बेंगे बीन से सरिया को निकाला गया है उसको निकालके चोड़ दिया गया जब सेखि엽 ने ह् कुछ लोग यहां पर casting नहीं करते हैं ताकि सीडी और पूरा कास्टिंग करदे यो से आघ्या है हला के चोड़ देते तो ऑर भी जाधा अच्छा होता तो सरी को मोरते हुए ख्लाइट पाड आजागा फिर या दैक्वा फ्लाइट पाड आजागा इसलिए वहाँ एला पे होगा लेंडरी को यहाँ पर रखते हैं ध़ला कि या जा जाएगा फिर इसके बाद में यहां का ब्रिक वर्क किया जाएगा, यह है इस घर के लिए पहला रूम, आ देख सकते हो और यह और यहां पर अच्छा काम किया गया कि यह पर आप इस और ये जो बात्रूम है, इसके लिए डबल यहां पर दर्वाजा छोड़ा गया, देखिए, ये जो है, इधर दर्वाजा रहेगा, तो ये आपका हॉल से दर्वाजा है, जो की common ट्वाल बात्रूम कुर्ब में इस्तिवाल किया जागा, और ये को दर्वाजा और अंदर में ह देखाता हूँ, ये रूम से ही एक इसमें दर्वाजा छोड़ दिया गया है, कुछ इस तरीका से एक छोटा सा दर्वाजा, धाई फिट का, देख सकते हो, और इसे इसलिए छोड़ा गया है, ताकि आप चाहो, तो इससे 20 में डिभाइट भी कर सकते हो, इधर छोटा सा आप यूज कर सकते हो, अगर आप अंदर से ही जाना चाते हो, तो उधर से भी जा सकते हो, या फिर जो कॉमन करना है, तो इधर जो दर्वाजा है, इसको आप यूज कर सकते हो, हैसर या पर साइज बड़ा है, बीट में पाटिशन वाल भी किया जा सकता है, उसके साथ इध चलते हैं तो आपको मिल जाता है इस घर के लिए दुसरा बेडरूम, एक बार फिर्स में सारा ची समझाओं का बस आप देखिए, यहाँ पर यह है इस घर के लिए दुसरा बेडरूम, यह देख सकते हो, डबल विंडो का प्रियोग, चार फिट पर चार फिट का, यह सार तीन देख सकते हो इधर आपको इस घर के लिए तीसरा बेडरूम बने आ जा रहा है यहां पर भी डबल विंडू देखिए चबी भी आप अपना घर का जो काम करवाते हो कॉर्णर पर अगर आपका बेडरूम आता है तो आप डबल विंडू दिलवा सकते हो जैसा कि इस वाल में पर दिवा सकते हो इधर वाल पर भी दिलवा सकते हो अगर अगल बगल का जो जैमीन है अगर खाली आया फिर आपने अपसेट एडिया छोड़ा है तो जरूर दोनों में आपको काफी रहात मिलेगा जैसा कि यहाँ पर भी दोनों जो रूम है वहाँ पर किया गया है डबल विंडू इधर भी डबल विंडू अंदर का जो दिवाल है पांच इनची का पाटिशन वाले यहाँ पर रखा गया है यह आप देख सकते हो और बाहर का दिवाल मैं क stare लेये ने बताया कि छे इंची के साथ यहां पर रखा कि एबर फीर से समझ ये से वहां से हम लोगों ने घर में एंटर किया बना साइज का मिलगा आपको हौल के साथ साथ या डाइनिंग एडिया वहां पर आपको मिलगा और की दोर वहां मिल गया सीधी रूम ये मिल गली जैसा, वहाँ प्रूजा रूम और ये फिर आपको तीसरा bedroom तो यहां समरे घर में इंटर किया, बड़ा साइज का hall मिल गया, kitchen मिल गया, cd मिल गया, पहला bedroom मिल गया, common toilet bathroom मिल गया दूसरा bedroom मिल गया, बीज में गली में पूजा room मिल गया, इधर, तीसरा bedroom गया तो दोस्तो बात के जाए टोटल नमबर अफ कॉलम का तो देख सकते हो एक, दो, तीन, चार, पाँच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चौधा, पंदरा और उसके साथ साथ उस कोर्नर पे 16, टोटल 16 कोलम के साथ इस घर को बनाया जा रहा है, काम आपने देखा कि लिंटल के लेवल तरक कम्प्लीट हो चुका है, तो इस तरीका से इस घर को बनाया जा रहा है, सिर्फ बारेश रेस व्यार वीट में, तीन बेडरूम के साथ हॉल, डाइनिंग एरिया, तीचे, ट्वालेट बाथ रूम के साथ सीड़ी और पूजा रूम भी बनाया लिया गया है, नीचे का जो फर्स का बात किया जा रहा है, कुछ लोग इसमें डस्ट भी भरते हैं, या फिर बालू भी भरते हैं, आपने बजट के नुसर, बालू और डस तब ही आपके बजट पर चला जाता है, तो इस तरीका से इस घर को बनाया जा रहा है, और भी इस घर का आने वला दिन में आपको वीडियो देखने को मिलेगा, अगर ये वीडियो पसंद आया है, तो वीडियो को लाइक करने के साथ साथ चनलने को सब्सक्राइब किसेगा डेली विस्टिस पर आपको घर बनाने से समधिन वीडियो मिलता रहेगा, तो बहुत ज़ले मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए एंजिनियर परभाद और हमारे पूरी टीम को दीज़े, इजाज़त, नमस्कार